सो यार कैसे हैं आप लोग, फिर से स्वागत है आपका एक और कमाल के वीडियो में। हमारी आज की कहानी यानी फिफ्थ एपिसोड की शुरुआत ठीक वहीं से होती है जहां से पिछला एपिसोड खत्म हुआ था। चूंकि अब तक क्वेंटिन को ये बात पता चल चुकी थी कि Oliver ही Arrow है, इसीलिए क्वेंटिन Oliver को पकड़कर जेल में ले जा रहा होता है। और इसी के साथ हमारी कहानी फ्लैशबैक में चली जाती है जो ठीक वहीं से शुरू होती है जहां हमारा पिछला एपिसोड का फ्लैशबैक खत्म हुआ था। आगे हम लोग Oliver को इस इंसान के साथ देख पाते हैं जो Oliver को शिकार करना सिखा रहा होता है। यहाँ पर ये दोनों मिलकर एक रैबिट का भी शिकार करते हैं। Oliver जैसे ही मरे हुए रैबिट को उठाने जाता है कि तभी यहाँ पर कुछ लोग आ जाते हैं जो Oliver को पकड़कर एक केज में बंद कर देते हैं। और फिर ये सारे लोग मिलकर Oliver को अपने एक सीक्रेट हाइड आउट में ले जाते हैं। यहाँ पर एडवर्ड नाम का एक इंसान होता है जो Oliver को एक तस्वीर दिखाते हुए पूछता है, तुम इस याहू फेही को जानते हो ना, ये मुझे कहाँ मिलेगा? फ्रेंड्स मैं आपको बताते चलूँ, याहू फेही कोई और नहीं बल्कि वही इंसान था जो Oliver के साथ आइलैंड पर था और जो पास्ट में एक्स मिलिट्री का कमांडर था। चूंकि याहू ने आइलैंड पर Oliver की काफ़ी केयर की थी, इसीलिए Oliver एडवर्ड को कुछ भी बताने से मना कर देता है। Oliver को ऐसा रिएक्ट करते देख एडवर्ड को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है और वह अपने एक आदमी को बुलाकर Oliver को टॉर्चर करवाना शुरू कर देता है। इतनी सारी यातनाओं को सहने के बाद भी Oliver कुछ भी नहीं बताता। एडवर्ड Oliver को अपने आदमियों से टॉर्चर करवा रहा होता है कि तभी पीछे से याहू आकर एडवर्ड समेत इसके सारे आदमियों पर हमला करता हुआ Oliver को छुड़ाकर यहाँ से ले जाता है और फिर उस गुफा में पहुंचता है जहां पर याहू और Oliver रहा करते थे। याहू Oliver को इसी गुफा में छोड़ता हुआ एडवर्ड के आदमियों से लड़ने चला जाता है और इसी के साथ ये फ्लैशबैक यहीं पर खत्म हो जाती है। आगे हम लोग क्वेंटिन के साथ Oliver को पुलिस स्टेशन में देख पाते हैं, जहां पर क्वेंटिन Oliver से तरह तरह के सवाल पूछ रहा होता है कि तभी Oliver की मां और वाल्टर पुलिस स्टेशन में आ जाते हैं। आगे ये दोनों Oliver से कुछ देर तक बात करने की रिक्वेस्ट क्वेंटिन से करते हैं, जिस पर क्वेंटिन राजी होता हुआ कमरे से बाहर चला जाता है। यहाँ पर वाल्टर और मोयरा की बातों से हमें पता चलता है कि इन दोनों को पूरा यकीन है कि Oliver Arrow नहीं है, इसीलिए ये दोनों मिलकर एक वकील चुनने के लिए Oliver को बोलते हैं, जिस पर Oliver लॉरेन को अपना वकील चुनने की सलाह देता है। चूंकि लॉरेन क्वेंटिन की बेटी थी, इसीलिए यहाँ पर वाल्टर और मोयरा Oliver को ऐसा करने से मना करते हैं, पर Oliver अपनी बातों पर अड़ा रहता है। अपने बेटे को जिद करते देख मोयरा को लॉरेन के पास जाना पड़ता है। शुरू में लॉरेन Oliver का केस लेने के लिए मना करती है। चूंकि Oliver लॉरेन का एक्स बॉयफ्रेंड था, इसलिए अपने इमोशन में बहकर आखिरकार लॉरेन को Oliver का केस लेना पड़ता है। अगले दिन हम लोग Oliver की फैमिली समेत लॉरेन को कोर्ट में देखते हैं। जैसा मैंने आपको बता रखा है फ्रेंड्स, लॉरेन होशियार बाप की होशियार बेटी थी, इसीलिए वह कोर्ट के सामने सारे सबूतों का तख्ता पलट करते हुए जज से कहती है, वैसे तो Oliver Arrow नहीं है, अगर आपको फिर भी ये लगता है कि Oliver Arrow है तो मैं Oliver को कड़ी निगरानी में एंकल जीपीएस मॉनिटर के साथ रखने के लिए तैयार हूँ। लॉरेन की बातों से जज प्रभावित होते हुए Oliver को उसके ही घर में एंकल मॉनिटर के साथ रखने के लिए तैयार हो जाती है। बात करें फ्रेंड्स हम लोग एंकल मॉनिटर की, तो ये जीपीएस से ऑपरेट होने वाली एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जो आमतौर पर कैदियों के पैर में लगाई जाती है। जब भी कोई कैदी जज के द्वारा निर्धारित किए गए जगह से फरार होने की कोशिश करता है तो इसकी सूचना ये एंकल मॉनिटर पुलिस वाले को दे दिया करता है। अगले सीन में हम लोग Oliver को उसके फैमिली मेंबर के साथ देख पाते हैं, जहां पुलिस वाले Oliver के पैर में जीपीएस लगा रहे होते हैं। यहीं पर Oliver इन सारे लोगों का मजाक उड़ाते हुए कहता है वह कल अपने घर में एक पार्टी रखेगा जिसका उद्देश्य सिर्फ ये होगा कि लोगों को बताया जाए कि Oliver क्वीन किसी भी तरह की कैद में अपनी अय्यासियां नहीं छोड़ता है। चूंकि क्वेंटिन को ऐसा लगता था कि सारा की जान Oliver की वजह से गई थी, इसीलिए लॉरेन के द्वारा Oliver की मदद करने के लिए क्वेंटिन इसके पास आता है और इसे बुरा भला कहता है। यहाँ पर लॉरेन इसे समझाने बुझाने की कोशिश करती है, पर लॉरेन का बाप नहीं मानता और गुस्साते हुए यहाँ से चला जाता है। अगले सीन में हम लोग जॉन डीगल के साथ Oliver को देख पाते हैं, जहाँ पर इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि अब तक Oliver जो भी कर रहा था ये सारा कुछ उसका प्लान था, ताकि आगे फ्यूचर में कभी भी ऐसी सिचुएशन बने तो किसी का भी शक Oliver पर ना जाए, क्योंकि जब से Oliver शहर में आया है तब से ही Arrow शहर में घूम रहा है या फिर बड़े-बड़े बिजनेसमैन को मार रहा है। आगे Oliver लियो मियर्डर की तस्वीर डिगल को दिखाते हुए बताता है, यह इंसान शहर में बंदूकों का धंधा करता है। ऐसी बंदूकें अगर किसी के भी हाथ लग जाएगी तो शहर में मुजरिमों का बोलबाला हो जाएगा और शहर में बहुत बड़ी तबाही मच सकती है, इसीलिए हमें इसे रोकना होगा। जवाब में जॉन डिगल इससे पूछता है, तुम्हारे शरीर पर तो जीपीएस या फिर एंकल मॉनिटर लगा हुआ है, अगर तुम घर के बाहर जाओगे तो पुलिस वाले को ये शक हो जाएगा कि तुम ही Arrow हो। डिगल की बात सुनने के बाद Oliver कुछ भी नहीं बोलता और डिगल को अपने पिता की पुरानी फैक्ट्री में जाने को बोलता है। फैक्ट्री वाली बात सुनकर डिगल समझ जाता है कि Oliver इसे Arrow बनकर शहर में जाने को बोल रहा है। शुरू में तो यह राजी नहीं हो पाता, पर Oliver के द्वारा रिक्वेस्ट करने पर वह राजी हो जाता है। अगले सीन में हम लोग वाल्टर को उसके हेड ऑफ सिक्योरिटी से बात करते हुए देख पाते हैं, जहां वाल्टर इस इंसान को Oliver की डूबी हुई शिप के बारे में बता देता है जो इसे टेम्पेस्ट कंपनी के पुराने वेयर हाउस में मिली थी। साथ ही वाल्टर इस इंसान से उस टूटी शिप को एक जगह पर इंपोर्ट करने को बोलता है। चूंकि Oliver अपनी Arrow होने वाली बात किसी को बताना नहीं चाहता था, इसीलिए अपने प्लान के अनुसार यह क्वेंटिन और लॉरेन को बुलाकर इन दोनों से कहता है, अगर आप दोनों में से किसी को ये लगता है कि मैं ही Arrow हूँ तो मैं पॉलीग्राफ टेस्ट से गुजरने के लिए तैयार हूँ। Oliver के इस डिसीजन पर लॉरेन घबराते हुए Oliver को ये टेस्ट न करवाने को बोलती है, पर Oliver अपनी बात पर अड़ा रहता है। बात करें फ्रेंड्स हम लोग पॉलीग्राफ टेस्ट की, तो इसे दूसरे शब्दों में lie detector यानी झूठ पकड़ने वाली मशीन कहते हैं, जो किसी भी इंसान की हार्ट बीट, ब्लड प्रेशर या फिर सांस लेने के तरीके में बदलाव या फिर हाथ से निकलने वाले पसीने को रीड करके ये पता कर लेता है कि सामने वाला इंसान झूठ बोल रहा है। चूंकि Oliver ने अपने घर पर एक पार्टी को प्लान कर रखा होता है, इसीलिए क्वेंटिन उसके वकील और लॉरेंस से मिलने के बाद वो अपने घर पर पहुंचता है और अपनी पार्टी की तैयारियां करना शुरू कर देता है। तभी इसकी नज़र इसके बहन पर पड़ती है जो बहुत ज़्यादा निराश होती है। जैसा मैंने आपको पहले ही बता रखा है फ्रेंड्स, Oliver की बहन टिया अपने भाई से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी। Oliver के ऊपर में चल रहे मुकदमे को देखकर यह बहुत ज़्यादा परेशान थी। अगर किसी तरह से ये बात साबित हो जाती है कि Oliver ही Arrow है तो फिर से वह अपने भाई को खो देगी। जब टिया के परेशान होने वाली बात Oliver को पता चलती है तब Oliver अपनी बहन टिया के पास जाकर इससे काफ़ी देर तक बातें करते हुए इससे अच्छा फील करवाता है। इसी क्रम में हम लोग मोयरा को देख पाते हैं जो उसी अनजान इंसान से मिलने आती है जिससे वह पिछले के सभी एपिसोड में छुप छुप कर मिल रही थी। क्योंकि ये इंसान भी Arrow से बहुत ज़्यादा डरा हुआ था, इसीलिए मोयरा से मिलने पर यह पूछता है क्या सच में Oliver ही Arrow है, जिस पर मोयरा इसे बताती है कि क्वेंटिन मेरे परिवार से बस चिढ़ा हुआ है, इसी कारण से वह Oliver को फंसाना चाहता है। मोयरा की बात सुनकर ये इंसान इसकी बातों में आ जाता है, पर Oliver ही Arrow है ये बात इसके दिमाग में अभी भी खटकती रहती है। अब हम Oliver को क्वेंटिन और लॉरेन के साथ पॉलीग्राफी टेस्ट करवाते हुए देख पाते हैं, जहां क्वेंटिन Oliver से काफ़ी सारे सवाल पूछता है जिनके झूठे होने पर यह साबित हो सकता था कि Oliver ही Arrow है, पर Oliver सभी सवालों के एकदम से कॉन्फिडेंट होकर जवाब देता है, जिस कारण से मशीन भी उसका झूठ नहीं पकड़ पाती और सबको ये लगने लगता है कि Oliver सच बोल रहा है। पर क्वेंटिन को कहीं ना कहीं ये शक होता है कि Oliver ही Arrow है, इसीलिए यह बोलता है तुम पाँच सालों तक अनजान आइलैंड पर फंसे थे और वहीं तुम्हारे शरीर पर इतने जख्म मिले, तुम इन सारे जख्मों के बारे में क्या कहना चाहते हो। जवाब में Oliver कहता है मैं उस आइलैंड के बारे में कुछ भी बात नहीं करना चाहता क्योंकि मुझे वहां पर बहुत ज़्यादा टॉर्चर सहना पड़ा है। अब रात हो गई होती है फ्रेंड्स और Oliver को हम लोग पार्टी में देख पाते हैं। चूंकि सारा कुछ Oliver के हिसाब से चल रहा होता है इसीलिए Oliver यहाँ पर खुश होता है और डिगल से बात कर रहा होता है। यहाँ पर इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है जिस समय Oliver सबके साथ पार्टी में होगा, डिगल Arrow के कॉस्ट्यूम में शहर में जाकर लियो के आदमियों को रोकेगा। इन दोनों के द्वारा ऐसा करने की वजह से ये बात साफ हो जाएगी कि Oliver Arrow नहीं है। आगे हम लोग डिगल को देख पाते हैं जो Arrow के कॉस्ट्यूम में शहर में जाकर लियो के आदमियों से लड़ता है और पूरे शहर में घूम घूम कर ये बात प्रूव करवाने की कोशिश करता है कि Oliver और Arrow दोनों अलग-अलग इंसान हैं। इसी क्रम में हम लोग वाल्टर को देख पाते हैं जो अपने ऑफिस में होता है। यहाँ पर इसे पता चलता है कि जिस इंसान को इसने Oliver की टूटी शिप को इंपोर्ट करवाने के लिए कहा था उस इंसान की मौत कार एक्सीडेंट में हो गई है। इस बात को जानकर वाल्टर को काफ़ी बुरा लगता है और ये सीन यहीं पर कट हो जाता है। इसी क्रम में हम लोग लॉरेन को पार्टी में देख पाते हैं। चूंकि Oliver ने पॉलीग्राफी टेस्ट के दौरान आइलैंड पर टॉर्चर सहने वाली बात कही थी, इसीलिए यहाँ पर लॉरेन Oliver से आइलैंड के बारे में पूछती है, जिस पर Oliver फिर से ज़्यादा कुछ न बताने का कहते हुए केवल अपने शरीर पर बने हुए घाव के निशान को दिखाता है। इन सारे घावों को देखकर लॉरेन को काफ़ी बुरा लगता है और वह रोते हुए यहाँ से चली जाती है। आगे हम लोग वाल्टर को देख पाते हैं जो मोयरा को मिलने के लिए बुलाता है। क्योंकि अब तक वाल्टर को डूबी हुई शिप के बारे में पता चल गया था, इसीलिए 2.8 मिलियन डॉलर वाली बात को लेकर यह मोयरा को काफ़ी खरी खोटी सुनाता है। जवाब में मोयरा निराश होते हुए इसे सॉरी बोलती है और इसी के साथ ये सीन कट होकर Oliver पर आता है, जो कि अपने फ़ोन से किसी से बात कर रहा होता है कि तभी Oliver के डोर बेल को कोई बजाता है। Oliver जैसे ही दरवाजे को खोलता है तो दूसरी तरफ एक गन लिया हुआ इंसान होता है जो Oliver को मारने की कोशिश करता है। यहाँ पर Oliver फुर्ती दिखाते हुए इस इंसान से लड़ाई झगड़ा करना शुरू करता है कि तभी दूसरी तरफ से क्वेंटिन आता है और इस इंसान पर गोली चलाकर इसे जान से मार देता है। अगले दिन हम लोग Oliver सहित उसके सारे परिवार वालों को क्वेंटिन के साथ देख पाते हैं, जहां क्वेंटिन Oliver के पैरों से जीपीएस यानी एंकल डिवाइस को उतारते हुए बताता है कि उस ग्रीन हुड वाले इंसान को बीते रात कहीं और देखा गया था, इस वजह से Oliver के ऊपर से सारे इल्जाम हटा दिए गए हैं और शायद जो इंसान बीते रात तुम्हें मारने आया था वो असल में Arrow से बदला लेना चाहता होगा। इस बात को सुनकर Oliver ऐसे दिखावा करता है कि वह इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता। अगले दिन हम लोग मोयरा को उसी अनजान इंसान के साथ देख पाते हैं जिसे यह छुप छुप के पिछले के एपिसोड में मिल रही होती है। यहाँ पर इन दोनों की बातों से हमें पता चलता है कि जो आदमी बीते रात Oliver को मारने उसके घर में गया था उसे इसी इंसान ने भेजा था। चूंकि यह Arrow को मरवाना चाहता था और मोयरा को Oliver पर बहुत ज़्यादा भरोसा था, इसीलिए मोयरा इस इंसान पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा करते हुए कहती है, अगर आगे से तुम्हारा कोई चमचा मेरे परिवार के आगे पीछे दिखा तो मैं तुम्हारे सारे बिजनेस को खराब कर दूंगी। इतना कहने के बाद मोयरा यहाँ से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ हम लोग Oliver को डीगल के साथ देख पाते हैं, जहां Oliver को खबर मिलती है कि लियो आज फिर से हथियारों का धंधा करने वाला है, इसीलिए Oliver Arrow बनकर फिर से अपने काम में लग जाता है और शहर में जाकर अपना बाहुबल दिखाते हुए लियो के आदमियों को मारना कूटना शुरू करता है। इसी क्रम में हम लोग वाल्टर को देख पाते हैं जो अपना सारा सामान पैक करके अपने घर से निकल पड़ता है ताकि Oliver के शिप के डूबने का राज और 2.8 मिलियन डॉलर वाली गुत्थी को हमेशा के लिए सुलझा सके। वेल गाइज, इसके साथ आगे क्या होता है यही तो अगले एपिसोड की मिस्ट्री है। अगर आप आगे के एपिसोड को देखना चाहते हो तो कमेंट में नेक्स्ट टाइप कर देना, मैं अगले दिन इसके नेक्स्ट एपिसोड को अपलोड करने की कोशिश करूंगा। सो गाइज, वीडियो यहीं तक था। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो मेरे इस वीडियो को लाइक कर देना और मेरे चैनल Desibook को ऑल बेल नोटिफिकेशन के साथ सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके और मुझे आपका सपोर्ट।